जय हिंद स्टूडेंट। देखिए, दो सवाल बार बार आ रहे हैं कि सर जिनका एग्ज़ाम हो गया है वो अब क्या करें, और दूसरा है कि जिनका 18 को है यानी कि आज है वो क्या करें। तो पहले बात करते हैं जिनका एग्ज़ाम हो गया है वो क्या करें। <clears throat> देखिए, आपका अगर एग्ज़ाम हो गया है, अगर आपको लग रहा है कि हमारा जो नंबर है वो 30 प्लस आ जाएगा, मतलब वाई ग्रुप में अगर आप हैं तो 30 प्लस नंबर अगर आपका आ जाएगा, ठीक है, तो आप ये समझिए पूरे में 75% लगभग लगभग, और एक्स ग्रुप है तो वो 50% प्लस अगर आपका रिजल्ट है, आने की उम्मीद है, तो आप फेज सेकेंड की तैयारी में लग जाइए। बाकी फेज सेकेंड की तैयारी कैसे करनी है इसकी सारी डिटेल आगे मैं दूंगा और फेज सेकेंड की तैयारी भी कराऊंगा। लेकिन फ़िलहाल जब तक आज का एग्ज़ाम नहीं ख़त्म हो जाता है और जब तक फेज़ टू की तैयारी नहीं शुरू होती है, आप खुद से एक चीज़ करिए कि आप इंग्लिश को पढ़ना शुरू कर दीजिए। कोई भी आपके पास बुक हो जिसमें स्टोरी टाइप चीज़ें दी हों या पैसेज दिया हो, या अगर आपके पास कुछ भी नहीं हो तो आप नेट पे कुछ भी खोल के, कुछ भी ओपन करके, कुछ भी स्टोरी टाइप चीज़ें पढ़ सकते हैं ज़ोर ज़ोर से बोल बोल के। ऐसे करने से क्या होगा, आपको जो आपकी जीभ है ना उसको इंग्लिश बोलने की आदत हो जाएगी, है ना। जब भी आप इंग्लिश बोलना शुरू करेंगे या शुरू में जब पढ़ना शुरू करेंगे तो जब दो से तीन मिनट पढ़ेंगे तो आपका मुंह दर्द करने लगेगा, क्योंकि आदत नहीं है आपके जीभ को उस प्रकार की शब्दों को बोलने की। तो ये प्रैक्टिस आप खुद से करना शुरू कर दीजिए, बाकी की चीज़ें आगे कराई जाएंगी, ठीक है। इससे बहुत आपको बेनिफिट होगा। नहीं तो कई बार आप क्या करते हैं कि चीज़ें जानते हैं लेकिन बोल नहीं पाते हैं, क्योंकि आप उसको बोलने की आदत नहीं है आपको, ठीक है। तो ये चीज़ करना शुरू कर दीजिए, बाकी आगे की जो अपडेट है वो जैसे ही आज का एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा तो सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। दूसरी बात यह है कि जिनका एग्ज़ाम 18 को यानी आज है, उनको देखिए कम से कम राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्यपाल और राजधानी, ये तीन टॉपिक पढ़ के जाना है। उसके बाद फुल फॉर्म से पढ़ के जाना है। और बात करें जीके में तो खेल से संबंधित या अवार्ड से संबंधित चीज़ें बार बार पूछ रहा है, तो ये चार पांच टॉपिक जो मैंने अभी बताया आप उसको पढ़ के जाएंगे। मैथ में देखिए एलसीएम एचसीएफ पढ़ के जाएंगे और प्रतिशत परसेंटेज से भी क्वेश्चंस बार बार पूछ रहे हैं। इंग्लिश में बात करें तो आप फिक्स्ड प्रीपोजिशन जरूर पढ़ के जाएंगे, फिक्स्ड प्रीपोजिशन, ठीक है। और उसके बाद देखिए स्पेलिंग टेस्ट तो सभी सभी शिफ्ट में स्पेलिंग से क्वेश्चन पूछ रहा है, तो ये चीज़ें देख लेंगे आप, ठीक है। और बाकी डायरेक्ट इनडायरेक्ट से क्वेश्चन आ रहे हैं और एक्टिव पैसिव से, ये दो टॉपिक और एक्स्ट्रा आप पढ़ के जाएंगे, क्योंकि हर शिफ्ट में अब यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं।
तो आज जिनके लिए, जिनका भी आज एग्ज़ाम है, उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। सबसे बड़ी चीज़ है कि कॉन्फिडेंस अगर आपके अंदर है तो आप सिलेक्शन ले पाएंगे। कॉन्फिडेंस को आप बनाए रखिएगा, प्रेशर झेलना है, प्रेशर अगर आप सह लेंगे तो आप चीज़ें कर पाएंगे। क्वेश्चंस बहुत ही ईजी आ रहे हैं, तो कूल माइंड होकर के जाइए। बेस्ट ऑफ लक आपके लिए, जीत के दिखाइए उन्हें जिन्हें हारने की उम्मीद है, जि, जि, जो जिनको लगता है कि इसका कुछ नहीं हो सकता, ये हार जाएगा, ये नहीं पास कर पाएगा, जीत करके उन्हें आपको दिखाना है। Best of luck my dear student. एक बार कमेंट बॉक्स में जय हिंद वंदे मातरम बोल दीजिएगा। और जब भी आपको एग्जाम हॉल में हेजिटेशन होगा तो आप स्ट्रेट बैठिएगा और एक लंबी सांस लीजिएगा, उसके बाद बोलिएगा जय हिंद वंदे मातरम, मैं यह कर सकता हूँ। चलिए मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।